लेकिन चलिए सबसे पहले शुरुआत करेंगे एशियाई बाजारों से और इस वक्त काफी पॉजिटिव क्यूज यहाँ से निकल कर आ रहे हैं। जापान के बाजार 1000 अंक ऊपर कर रहे हैं कारोबार, करीब तीन परसेंट की तेजी है यहाँ पर। GIFT Nifty से भी संकेत अच्छे हैं, 145 अंकों की तेजी इस वक्त GIFT Nifty में दिखाई दे रही है, जो कि निफ्टी के लिए काफी पॉजिटिव संकेत है। कोरिया के बाजार ऊपर हैं एक परसेंट से ज्यादा, चीन के बाजार हरे निशान में कारोबार कर रहे हैं और हांगकांग के बाजार भी आधे परसेंट ऊपर इस वक्त ट्रेड कर रहे हैं। तो एशियाई बाजारों की शुरुआत तो काफी अच्छी दिखाई दे रही है। आ, अन्य संकेतों पर नजर डालें तो वहां से भी क्यूज अच्छे हैं। US Market में कल हमने देखा कि बढ़त के साथ सभी बाजार बंद हुए। एक और डेटा आपके सामने रखेंगे। एशियाई बाजारों से संकेत अच्छे होने का कारण ये भी है कि जापान में पीपीआई के आंकड़े आए, यानी कि प्रोड्यूसर प्राइस इंडेक्स, ये महंगाई का आंकड़ा है जो कि 2.5 परसेंट पर आया है सालाना आधार पर। अनुमान था 2.8 परसेंट का, तो उससे बेहतर नंबर्स आए हैं। बैंक ऑफ जापान की बैठक होने वाली है और एक एक करके हम देखेंगे कि दुनिया भर के सेंट्रल बैंकों की अब बैठक होगी, जिसमें कि रेट कटौती को लेकर अब बातचीत काफी तेज हो चुकी है। इसके अलावा आज ईसीबी की भी बैठक होगी यूरोप में, तो वो भी एक इंपॉर्टेंट इवेंट है जिस पर कि आपको नजर रखनी है। अमेरिकी बाजारों से बात करें तो Dow Jones में 124 अंकों की तेजी थी, Nasdaq और S&P 500 भी करीब एक से दो परसेंट ऊपर बंद हुए। वहां पर यूएस में जो महंगाई दर के आंकड़े आए वो अनुमान के मुताबिक थे। यूएस अगस्त महंगाई दर अगर देखेंगे तो 0.2 परसेंट की बढ़त मंथ ऑन मंथ और सालाना आधार पर ढाई परसेंट की बढ़त देखने को मिली, जो कि एग्जैक्ट अनुमान के मुताबिक देखने को मिली। और सालाना आधार पर अगर देखेंगे तो महंगाई दर पांच महीने के निचले स्तर पर पहुंच चुकी है। जो इंटरनल्स आए हैं उसमें थोड़ा कंसर्न जरूर था। कोर महंगाई दर 0.3 परसेंट बढ़ी, जिसमें कि 0.2 परसेंट की बढ़त का अनुमान था। ये इसमें अगर हम तेल और फूड के दाम के बढ़त को हटा दें तो कोर महंगाई दर जो आई है वो 0.3 परसेंट पर आई है। ये थोड़ा कंसर्निंग था क्योंकि अब फेड वॉच टूल के मुताबिक, जो कि ब्याज दरों में कटौती के एक आ, कह सकते हैं आकलन करता है उसको, महंगाई के आंकड़ों के बाद अब 0.25 परसेंट कटौती की संभावना अब ज़्यादा हो चुकी है। पहले ये करीब 79 परसेंट थी, अब 87 परसेंट संभावना ये है कि 0.25 परसेंट की कटौती होगी। देखिए अगले हफ्ते यानी कि 17-18 सितंबर को फेड की बैठक होगी जिसमें ब्याज दरों में कटौती होगी। ये तो कहीं ना कहीं दुनिया भर के जानकार मानकर चल रहे हैं, लेकिन ये क्वांटम कितना होगा, कितनी कटौती होगी, 25 की या 50 बेसिस पॉइंट की, ये देखना काफ़ी इंपॉर्टेंट होगा। और कल के आंकड़ों के बाद जो थोड़ा बहुत इंटरनल्स यहाँ पर बढ़े हुआ है महंगाई के आंकड़े के, उसको देखते हुए अब लग रहा है कि 25 बेसिस पॉइंट की कटौती फिलहाल फेड लेते हुए दिखाई दे सकता है। इस बीच स्टॉक स्पेसिफिक एक्शन की बात करें तो एनवीडिया के भी कुछ बयान आए, एआई चिप्स की मजबूत डिमांड को लेकर कुछ बयान निकल कर आए हैं, जिसके चलते वहां पर तेजी थी और उससे ही Nasdaq को भी सहारा मिला। आज यूएस में पीपीआई यानी कि प्रोड्यूसर प्राइस इंडेक्स और बेरोजगारी दावे के भी आंकड़े आएंगे, वो भी काफी इंपॉर्टेंट होगा देखना। अन्य संकेतों की बात करें तो महंगाई आंकड़ों के बाद बॉन्ड यील्ड्स में हल्की बढ़त 3.7 परसेंट के पास है।
पॉइंट फाइव ज़ीरो परसेंट कटौती की संभावना थोड़ी कम होने से सोने में थोड़ी नरमी देखने को मिली। वहीं निचले स्तरों से कच्चे तेल में भी हल्की रिकवरी थी। तीन साल के निचले स्तरों पर कच्चा तेल पहुंच चुका था, अब वहां से थोड़ी रिकवरी देखने को मिल रही है। यूरोप के बाजार मिले जुले थे, लेकिन वहां पर आज ईसीबी की बैठक भी होगी जिस पर की नजर रहेगी और वहां पर भी एक रेट कट देखने को मिल सकता है, ये अनुमान लगाकर लगाया जा रहा है इस वक्त।